Patharchatta Kalanchoe Bryophyllum. जी हाँ, इनमें भी कीड़े होते हैं। ये देखिए, ये काले काले जो आपने देखे, ये मल था एक insect का, जिसको कि एक तितली होती है बहुत ही सुंदर देखने में। उसी तितली के जो इल्ली होती है या सुंडी जिसको हम बोल देते हैं, ये देखिए, ये सफ़ेद कलर का जो आप ये देख रहे हैं, इसको ग्रब भी बोल देते हैं इस कीड़े को। ये देखिए कितना बड़ा ये क्रीम कलर का ग्रब है। तो ये जो कीड़ा जिस तितली का ये बच्चा है, या हम इल्ली स्टेज बोल देते हैं, उसका जो नाम है उसे हम कहा कहते हैं Talicada. Talicada nyseus नाम की तितली का ये ग्रब स्टेज है, जो कि आप Bryophyllum के ऊपर देख रहे हैं। और ये इसका मल होता है और ये खा खा के पौधे को इस तरीके से जो आपके Bryophyllum या Kalanchoe के नए पत्ते आ रहे होंगे उनको भी ये डैमेज कर देते हैं। तो ये जो कीड़ा आप देख रहे हैं, ये ग्रब स्टेज, ये आमतौर पे दो हफ्ते तक ये इस अवस्था में रहता है और उसके बाद फिर ये पीपा यानी ककून की अवस्था में चला जाता है एक हफ्ता। ये देखिए तितली कितनी सुंदर है, काले और ऑरेंज कलर की। तो सात से नौ दिन तक ये गर्भ अवस्था में से इसमें रह, रह जाता है पीपा ककून की अवस्था में, और उसके बाद तकरीबन ये आ, अगले जो है वो नौ दस दिन के बाद ये फुल तितली बन जाती है। तो ये जो कीड़ा है Talicada nyseus, इसका जो ये मेन होस्ट पौधा है ये यही Bryophyllum Kalanchoe ही है। तो जब भी आपको अगर इस तरह के कीड़े मिलते हैं तो सबसे बेस्ट होता है कि आप इसका जो ट्रीटमेंट शुरू करें वो आप नीम के स्प्रे से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े तो आप अधिक जो स्ट्रॉन्ग कीटनाशक हैं या केमिकल्स हैं आप उनका स्प्रे कर सकते हैं। पर शुरुआत में आप एक जब आपको इस तरह के दिखते हैं तो नीम का स्प्रे करें तो उस उससे भी काफ़ी कंट्रोल हो सकता है। तो इस कीड़े के जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये तितली की, इसको रेड पैरो भी बोल देते हैं। तो ये red pierrot butterfly, जिसको कि Talicada nyseus भी कहा जाता है, इस तितली के ये ये मल आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसके जो अंडे होते हैं ये सिंगल एक एक अंडे।